नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Abhi Ki Duniya इस चैनल में। आज 28 सितंबर 2021 को The Hindu Newspaper के सभी महत्वपूर्ण समाचारों को पढ़ेंगे। तो चलिए इसे पढ़ना शुरू करते हैं। तो आज के समाचारों की जो सबसे बड़ी हेडलाइन है उसका टाइटल है बंद hit road rail traffic in many state. चलिए इसे पढ़ते हैं। बंद से कई राज्यों में सड़क रेल यातायात प्रभावित। संयुक्त किसान मोर्चा एस के एम के राष्ट्रव्यापी हड़ताल के आह्वान के जवाब में किसानों ने राजमार्गों और रेल लाइनों को बंद कर दिया। कुछ शहरों और राज्यों में बाजारों और संस्थानों को बंद कर दिया और देश भर में बड़े पैमाने पर रैलियां की। एस के एम यानी कि संयुक्त किसान मोर्चा कृषि संघों का एक मंच है जिसने उन कानूनों के विरोध में हाथ मिलाया जिनके सदस्यों ने हजारों की संख्या में तीन कानूनों को निरस्त करने की मांग के लिए 10 महीने पहले दिल्ली की सीमाओं पर मार्च किया था। सोमवार को सुबह 6 बजे से शाम 4 बजे के बीच भारत बंद के उनके आह्वान का कांग्रेस, वाम दलों, Akali Dal, Y S R, Congress party, Trinamool Congress, Aam Aadmi party, Samajwadi party, Bahujan Samaj party, Rashtriya Janata Dal सहित प्रमुख दलों ने समर्थन किया और साथ ही साथ द्रविड़ मुनेत्र कड़गम ने भी। ट्रेड यूनियनों और ट्रांसपोर्ट यूनियनों ने देश के कुछ हिस्सों में बंद का समर्थन किया। हालांकि कुछ ने किसानों को नैतिक समर्थन की पेशकश करते हुए भी कारोबार बंद करने से इनकार कर दिया। एसकेएम ने दोपहर के आसपास प्रतिक्रिया को अभूतपूर्व करार दिया। भारतीय किसान यूनियन के नेता राकेश टिकैत ने एक ऑनलाइन छात्र संसद को बताते हुए बंद को सफल घोषित किया कि इससे साबित होता है कि किसानों को मजदूरों और युवाओं का समर्थन प्राप्त है और यह आंदोलन केवल कुछ राज्यों में ही नहीं बल्कि पूरे देश भर में सक्रिय था। उन्होंने कहा, किसान 10 महीनों से सड़कों पर हैं, लेकिन अंधी और बहरी सरकार न कुछ देखती है और न ही सुनती है। लोकतंत्र के विरोध के अलावा, माफ कीजिए, लोकतंत्र में विरोध के अलावा कोई विकल्प नहीं है। हम इस बात पर जोर देते हैं कि अगर बिल वापसी कानूनों का निरसन है तो केवल घर वापसी होगी, उन्होंने ऐसा कहा। यानी इसका मतलब ये है कि अगर ये तीनों कृषि कानून वापस ले लिए जाएं तो ही हम सब घर वापस जाएंगे। पंजाब और हरियाणा के अधिकांश हिस्सों में राष्ट्रीय और राज्य राजमार्गों पर वाहनों की आवाजाही प्रभावित रही। दोनों राज्यों के कई हिस्सों में दुकानें और व्यावसायिक प्रतिष्ठान बंद थे, जो विरोध प्रदर्शन करने वाली यूनियनों का सबसे बड़ा समूह है। हालांकि उनकी संयुक्त राजधानी चंडीगढ़ में स्थिति सामान्य। उत्तरी रेल क्षेत्र में 20 से अधिक स्थानों पर रेल पटरियों को अवरुद्ध कर दिया गया। रेलवे ने कहा कि सुबह कम से कम 25 ट्रेनें प्रभावित हुईं। बिहार और पश्चिम बंगाल में कुछ स्थानों पर रेल पटरियों के अवरुद्ध होने की भी खबरें हैं। राष्ट्रीय राजधानी में गुरुग्राम और गाजीपुर में बड़े पैमाने पर ट्रैफिक जाम था, क्योंकि हरियाणा और उत्तर प्रदेश के साथ दिल्ली की सीमाओं में किसानों के विरोध के कारण सुरक्षा बढ़ा दी गई थी। दिल्ली पुलिस ने शहर में प्रवेश करने वाले वाहनों की सघन जांच की। तो इसी के साथ ये न्यूज समाप्त होती है। अगली न्यूज का टाइटल है Jobs up 29 percent since 2013 says survey. तो चलिए इसे पढ़ते हैं। 2013 के बाद से नौकरियाँ 29 प्रतिशत बढ़ी, सर्वे कहता है। अखिल भारतीय त्रैमासिक स्थापना आधारित रोजगार सर्वेक्षण ने सोमवार को जारी एक रिपोर्ट में कहा कि 2013 और 2014 के आधार वर्ष से कुल रोजगार संख्या में 29 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। हालाँकि इस वित्त वर्ष की पहली तिमाही अप्रैल जून 2021 में सर्वेक्षण में शामिल 27 प्रतिशत प्रतिष्ठानों ने महामारी से संबंधित छंटनी की सूचना दी। श्रम और रोजगार मंत्री भूपेंद्र यादव द्वारा जारी रिपोर्ट में दस हजार पाँच सौ तिरानवे फर्मों को शामिल किया गया, जिन्होंने 10 से अधिक श्रमिकों को रोजगार दिया और नौ क्षेत्रों में फैले हुए प्रतिष्ठानों का रोजगार में कुल हिस्सा पचासी प्रतिशत है। कुल मिलाकर पहली तिमाही में रोजगार तीन दशमलव शून्य आठ करोड़ था, जो छठी आर्थिक जनगणना 2013-2014 में रिपोर्ट किए गए दो दशमलव तीन करोड़ से अधिक था। इस अवधि के दौरान दो क्षेत्रों को छोड़कर सभी क्षेत्रों व्यापार और आवास और रेस्तरां में रोजगार में वृद्धि देखी गई। रिपोर्ट में कहा गया कि आईटी बीपीओ क्षेत्र में सबसे प्रभावशाली वृद्धि एक सौ बावन प्रतिशत के बाद स्वास्थ्य सतहत्तर प्रतिशत, परिवहन अड़सठ प्रतिशत, वित्तीय सेवाएँ अड़तालीस प्रतिशत, निर्माण बयालीस प्रतिशत, शिक्षा इकतालीस प्रतिशत का स्थान है और विनिर्माण का बाईस प्रतिशत। इकतालीस प्रतिशत प्रतिष्ठानों के लिए विनिर्माण, शिक्षा बाईस प्रतिशत और स्वास्थ्य आठ प्रतिशत के लिए जिम्मेदार पाया गया। व्यापार पच्चीस प्रतिशत और आवास और रेस्तरां तेरह प्रतिशत रोजगार में गिरावट आई, जिसे श्री यादव ने कहा कि सर्वेक्षण के दौरान अपने चरम पर महामारी दूसरी लहर के लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है। तो इसी के साथ ये न्यूज समाप्त। अगली न्यूज का टाइटल है right to government aid not fundamental right SC. चलिए इसे पढ़ते हैं। सरकार का अधिकार सहायता ना कि मौलिक अधिकार, सुप्रीम कोर्ट। किसी संस्था का, चाहे वह बहुसंख्यक हो या अल्पसंख्यक समुदाय द्वारा संचालित हो, सरकारी सहायता प्राप्त करने का अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है। दोनों को सहायता के नियमों का पालन करना होगा। सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को एक फैसला सुनाया। पीठ ने कहा कि अगर सरकार ने सहायता वापस लेने के लिए कोई नीतिगत आह्वान किया तो कोई संस्था निर्णय को अधिकार के मामले के रूप में सवाल नहीं कर सकती है। एक संस्थान शर्तों के साथ अनुदान स्वीकार करने या अपने तरीके से जाने के लिए स्वतंत्र है। यह फैसला इलाहाबाद उच्च न्यायालय के एक फैसले के खिलाफ अपील में आया है, जिसमें इंटरमीडिएट शिक्षा अधिनियम के एक प्रावधान को असंवैधानिक घोषित किया गया था। इसी के साथ ये न्यूज़ समाप्त होती है। अगली न्यूज़ का टाइटल है PM launches health ID for every citizen. तो चलिए इसे पढ़ें। पीएम ने हर नागरिक के लिए हेल्थ आईडी लॉन्च की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन की शुरुआत की। उन्होंने कहा कि इसमें भारत स्वास्थ्य सुविधाओं में क्रांतिकारी बदलाव लाने की क्षमता है। मिशन के तहत प्रत्येक नागरिक को एक डिजिटल स्वास्थ्य आईडी मिलेगी और उनके स्वास्थ्य रिकॉर्ड को डिजिटल रूप से संरक्षित किया जाएगा। केंद्र द्वारा जारी एक विज्ञप्ति में ऐसा कहा गया। इसी के साथ ये न्यूज़ समाप्त जाती। अगली न्यूज़ का टाइटल है army trying to fix issues with indigenous guns. चलिए इसे पढ़ते हैं। स्वदेशी तोपों से को सुलझाने की कोशिश कर रही सेना। तोपखाने के महानिदेशक लेफ्टिनेंट जनरल टी के चावला ने सोमवार को कहा कि सीमावर्ती क्षेत्रों में बेहतर सड़कों और चिनूक भारी लिफ्ट हेलीकॉप्टरों को शामिल करने से सेना को आगे के क्षेत्रों में तोपखाने की तोपें तैनात करने में मदद मिलेगी। तोपखाने के आधुनिकीकरण पर उन्होंने कहा कि सेना स्वदेशी धनुष और टॉड आर्टिलरी गन के साथ मुद्दों को हल करने के लिए आयुष निर्माणी बोर्ड ओ और रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ के साथ मिलकर काम कर रही है। मजबूत और विश्वसनीय सिस्टम अपने डिजाइन और विकास परियोजना के बाद से यह डीआरडीओ और सेना द्वारा विकसित प्रारंभिक सेवा गुणवत्ता आवश्यकताओं पीएसक्यूआर का पालन करता है। परीक्षणों के दौरान कुछ मापदंडों को हासिल किया गया है और कुछ में और सुधार की आवश्यकता है। इन चिंताओं को डीआरडीओ के साथ साझा किया गया है। लेफ्टिनेंट जनरल चावला ने 28 सितंबर को मनाए जाने वाले गनर्स डे की पूर्व संध्या पर चुनिंदा पत्रकारों के साथ बातचीत में ऐसा कहा। Advance towed array gun system A T A G S एक एक सौ पचपन मिलीमीटर बावन कैलिबर की भारी तोप है, जिसे डीआरडीओ ने भारत फोर्ज और टाटा समूह के साथ साझेदारी में संयुक्त रूप से विकसित किया है। पोखरण में हाल ही में जुलाई अगस्त में फायरिंग ट्रायल हुए थे। डीआरडीओ इन फायरिंग और नॉन फायरिंग मापदंडों को प्राप्त करने के लिए अपने विकास भागीदारों के साथ काम कर रहा है। उन्होंने कहा कि एक समय रेखा नहीं दी जा सकती क्योंकि यह एक डिजाइन और विकास परियोजना थी। स्वीडिश बोफोर्स तोपों के मूल चित्र के आधार पर ओएफबी द्वारा विकसित जा रही धनुष आर्टिलरी गन पर लेफ्टिनेंट जनरल चावला ने कहा कि कुछ शुरुआती मुद्दे हैं जिन्हें दूर करने की आवश्यकता है, लेकिन यह प्रगति पर अच्छा काम है। हम उपयोगकर्ता के रूप में के बाद की तुलना में जल्द से जल्द फलित होने की उम्मीद कर रहे हैं। उन्होंने कहा, जब तक कि वे उन मुद्दों को सुलझाने में सक्षम हैं, सेना कुछ आत्मविश्वास से भरी फायरिंग कर सके। ओएफबी के साथ इस पर सहमति बनी। सेना पहले ही ओएफबी से 114 धनुष तोपों के लिए मांग कर चुकी है। उन्होंने कहा कि ए टी ए जी एस और धनुष दोनों के लिए सेना द्वारा बहुत कुछ किया गया है। इसी के साथ ये न्यूज समाप्त। अगली न्यूज का टाइटल है इन ब्रीफ। संक्षेप में, HC stays order directing government to fulfil rent vow. चलिए इसे पढ़ते हैं। एससी ने सरकार को निर्देश देने के आदेश पर रोक लगाई किराया प्रतिज्ञा को पूरा करने के लिए। दिल्ली उच्च न्यायालय ने सोमवार को दिल्ली सरकार को मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के वादे को लागू करने के बारे में फैसला करने का निर्देश देने वाले अपने 22 जुलाई के आदेश पर रोक लगा दी। गरीब किराएदारों को किराए के भुगतान पर जो असमर्थ हैं, महामारी के दौरान ऐसा करें। इसी के साथ ये news समाप्त हो जाती है। अगली news का टाइटल है Telangana government plans B hub for life sciences. चलिए इसे पढ़ते हैं। तेलंगाना सरकार जीवन विज्ञान के लिए योजना बी हब। तेलंगाना सरकार सक्रिय रूप से टी हब की तर्ज पर जीवन विज्ञान क्षेत्र पर आवश्यक ध्यान देने के साथ एक बायोसाइंसेज हब यानी कि बी हब स्थापित करने पर काम कर रही है, क्योंकि इसमें आने वाले दिनों में उल्लेखनीय रूप से बढ़ने की क्षमता है। विकास आने वाले 10 वर्षों में उद्योग के आकार को मौजूदा 50 बिलियन डॉलर से 100 बिलियन डॉलर तक दोगुना करने के सरकार के संकल्प का अनुसरण करता है। उद्योग और IT मंत्री के टी रामाराव ने कहा कि शहर पहले से ही देश को थोक दवा राजधानी के रूप में सबसे आगे है, जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खपत किए गए टीकों का 33 प्रतिशत प्रदान करता है। बायोकॉन की किरण मजूमदार शाह जैसे प्रमुख खिलाड़ियों के साथ चर्चा हुई और उन्हें राज्य में जीवन विज्ञान क्षेत्रों में निवेश करने के लिए आश्वस्त किया गया। उन्होंने कहा, राज्य में उद्योगों और IT क्षेत्रों की प्रगति पर एक संक्षिप्त चर्चा में भाग लिया। सोमवार को विधानसभा में उन्होंने कहा कि सरकार ने 14 प्रमुख क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित किया है। तो इसी के साथ ये news समाप्त होती है। अगली news का टाइटल है another varsity to seek no dowry declaration. तो चलिए इसे पढ़ते हैं। दहेज ना देने की घोषणा के लिए एक और विश्वविद्यालय। केरल विश्वविद्यालय केयू छात्रों से इस घोषणा पर जोर देने के लिए अपने कानून में संशोधन करेगा कि वे अपनी डिग्री प्रमाण पत्र जारी करने के लिए दहेज निषेध अधिनियम का उल्लंघन नहीं करेंगे। केयू सिंडिकेट घोषणा के उल्लंघन के मामले में छात्रों के खिलाफ क्या कदम उठाएगा, इस पर विचार विमर्श करेगा। संयोग से कालीकट और महात्मा गांधी विश्वविद्यालयों ने छात्रों और उनके अभिभावकों से इस बात पर जोर देने का फैसला किया था कि यदि वे अधिनियम के प्रावधानों का उल्लंघन करते हैं तो छात्रों की डिग्री या प्रवेश वापस ले लिया जाएगा। अभिभावकों को यह भी वचन देना होगा कि वे वर या वधू के माता-पिता या अभिभावकों से प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से दहेज की मांग नहीं करेंगे, जैसा भी मामला हो। संस्थानों ने अपनी सेवा में शामिल होने वालों को एक वचन पत्र पर हस्ताक्षर करने के लिए भी कहा था। अधिनियम का उल्लंघन उन्हें अनुशासनात्मक कार्रवाई के लिए उत्तरदायी बना देगा। KU registrar K S Anil Kumar के अनुसार सिंडिकेट की शक्तियों से निपटने वाले केयू के पहले कानून के अध्याय छह में दहेज से संबंधित प्रावधानों को शामिल करने के लिए एक पखवाड़े के भीतर संशोधन किया जाएगा। घोषणा और संबंधित मामलों को लागू करने के तौर तरीके जल्द ही तय किए जाएंगे। विश्वविद्यालय ने कानूनी राय लेने के बाद संशोधन पर फैसला लिया। इसी के साथ ये न्यूज़ समाप्त हो जाती है। अगली न्यूज़ है SC sets aside government ban on online rummy. तो चलिए इसे पढ़ते हैं। एचसी ने यानी हाई कोर्ट ने सरकार को अलग रखा ऑनलाइन रमी पर प्रतिबंध। केरल उच्च न्यायालय ने सोमवार को केरल गेमिंग अधिनियम 1960 में इसे शामिल करते हुए दांव के लिए खेली जाने वाली ऑनलाइन रमी पर राज्य सरकार के प्रतिबंध को रद्द कर दिया। न्यायमूर्ति टी आर रवि ने अधिसूचना को चुनौती देते हुए ऑनलाइन गेम विकसित करने और पेश करने के कारोबार में लगी कंपनियों द्वारा दायर एक रिट याचिका की अनुमति देते हुए फैसला सुनाया। याचिकाकर्ताओं ने तर्क दिया कि 1976 में जारी अधिसूचना ने रमी को अधिनियम के प्रावधानों से छूट दी थी। हालांकि सरकार ने 23 फरवरी 2021 को जारी अधिसूचना द्वारा अधिनियम के तहत online rummy play for stock लाया था। तो इसी के साथ ये न्यूज़ समाप्त होती। आगे बढ़ने से पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने Abhi Ki Duniya AKD चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत के तुरंत सब्सक्राइब कर लें और इसके साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन के साथ साथ comment सेक्शन में भी मिल जाएगी। तो अगली खबर का टाइटल है set up digital archive of all workers at parliament site. चलिए इसे पढ़ते हैं। संसद स्थल पर सभी कार्यकर्ताओं का डिजिटल आर्काइव स्थापित करें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार रात नए संसद भवन के निर्माण कार्य की समीक्षा के बाद कहा कि एक बार परियोजना पूरी हो जाने के बाद इसमें शामिल सभी श्रमिकों का एक डिजिटल संग्रह स्थापित किया जाना चाहिए। करीब एक घंटे तक चले अपने औचक दौरे के दौरान उन्होंने परियोजना की प्रगति के बारे में पूछताछ की और इसे समय पर पूरा करने की आवश्यकता पर जोर दिया। उन्होंने साइट पर लगे श्रमिकों से बातचीत की और उनकी कुशल क्षेम भी पूछी। उन्होंने जोर देकर कहा कि वे एक पवित्र और ऐतिहासिक कार्य में लगे हुए हैं। श्री मोदी ने अधिकारियों से कहा कि सभी कामगारों को कोविड 19 के खिलाफ पूरी तरह से टीका लगाया जाना चाहिए और उनके लिए मासिक स्वास्थ्य जांच की जानी चाहिए। उन्होंने कहा कि उनके नाम, गृह नगर और तस्वीरों के संग्रह के अलावा सभी श्रमिकों को परियोजना में उनकी भागीदारी के लिए एक प्रमाण पत्र दिया जाना चाहिए। नया संसद भवन जो मौजूदा विरासत भवन के बगल में बन रहा है, नवंबर 2022 तक पूरा होने वाला है। इसी के साथ न्यूज समाप्त हो जाती है। अगली न्यूज का है DRDO test Akash prime missile. चलिए इसे पढ़ते हैं। डीआरडीओ ने किया आकाश प्राइम मिसाइल का परीक्षण। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ ने सोमवार को ओडिशा के चांदीपुर में एकीकृत परीक्षण रेंज से आकाश प्राइम के सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल आकाश प्राइम के एक नए संस्करण का सफलतापूर्वक परीक्षण किया। मौजूदा आकाश प्रणाली की तुलना में आकाश प्राइम बेहतर सटीकता के साथ एक स्वदेशी सक्रिय रेडियो फ्रीक्वेंसी आरएफ साधक से लैस है। अन्य सुधार भी उच्च ऊंचाई पर कम तापमान वाले वातावरण में अधिक विश्वसनीय प्रदर्शन सुनिश्चित करते हैं, डीआरडीओ ने एक बयान में कहा। आगे कहा कि मौजूदा आकाश प्रणाली की एक संशोधित जमीन प्रणाली का इस्तेमाल उड़ान परीक्षण के लिए किया गया था। डीआरडीओ ने कहा कि सुधार के बाद अपने पहले उड़ान परीक्षण में मिसाइल ने दुश्मन के विमान की नकल करते हुए एक मानव रहित हवाई लक्ष्य को बाधित और नष्ट कर दिया। सफल उड़ान परीक्षण पर टीम को बधाई देते हुए डीआरडीओ के अध्यक्ष जी सतीश रेड्डी ने कहा कि आकाश प्राइम सेना और वायुसेना के आत्मविश्वास को और बढ़ाएगा। तो इसी के साथ ये news समाप्त होती है। अगली news का टाइटल है Gulab leaves trail of destruction in north AP. पढ़ते हैं, गुलाब ने उत्तरी एपी यानी कि आंध्र प्रदेश में तबाही के निशान छोड़े। कलिंगपट्टनम में रविवार शाम को आए चक्रवात गुलाब ने आंध्र प्रदेश के उत्तरी तटीय जिलों में तबाही मचा दी, जिससे सामान्य जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया। कलेक्टर ए सूर्य कुमारी के अनुसार विशाखापट्टनम जिले में दीवार गिरने से एक महिला की मौत हो गई, जबकि विजयनगरम जिले में 13,413 हेक्टेयर में फसल जलमग्न हो गई। विभिन्न शहरों और कस्बों में बड़ी संख्या में निचले इलाकों में बाढ़ आ गई और दो सौ तिरपन मंडलों में सोमवार सुबह साढ़े आठ बजे तक 10 सेंटीमीटर से अधिक बारिश दर्ज की गई, जबकि राज्य में लगातार बारिश हो रही थी। इस अवधि के दौरान विशाखापट्टनम और विजयनगरम जिलों में 32 स्थानों पर 25 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा दर्ज गई। विशाखापट्टनम हवाई अड्डे पर पानी भर गया। अधिकारियों ने कहा कि वज्रपू कोट्टुरु और संथाबोमली मंडलों को चक्रवात का सबसे ज्यादा नुकसान हुआ। तेलंगाना में सोमवार को भी बारिश हुई, जिसमें खम्मम जिले के बछोडू में 15 सेंटीमीटर और वायरा में दोपहर तक 4 सेंटीमीटर वर्षा दर्ज की। हैदराबाद के कई स्थानों में भी दिन भर भारी बारिश हुई। सोमवार को दक्षिणी जिलों से व्यापक बारिश सूचना के साथ पड़ोसी ओडिशा को थोड़ा नुकसान हुआ। बिजली और संचार नेटवर्क क्षतिग्रस्त हो गए और पेड़ उखड़ने से उत्तरी आंध्र प्रदेश में कई सड़कों पर यातायात ठप हो गया, से कई गांव कट गए। साथ ही news का टाइटल है high level US official to visit India in. तो चलिए इसे पढ़ते हैं।
उच्च स्तरीय अमेरिकी अधिकारी अक्टूबर में भारत आएँगे। अमेरिकी विदेश मंत्री वेंडी शेरमैन द्विपक्षीय बैठकों और नागरिक समाज कार्यक्रमों की एक श्रृंखला के लिए 6 अक्टूबर को भारत का दौरा करेंगे, विदेश विभाग ने घोषणा की है। वह यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल द्वारा आयोजित इंडिया आइडिया समिट में भी हिस्सा लेंगी। सुश्री शर्मन अमेरिका की दूसरी सर्वोच्च रैंकिंग राजनयिक का 7 अक्टूबर को मुंबई का दौरा करने का कार्यक्रम है, जहां वह व्यापारिक समुदाय और नागरिक समाज के साथ बैठकें करेंगी। उनका यह दौरा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अमेरिका यात्रा के कुछ दिनों बाद हो रहा है। विदेश विभाग ने कहा कि इसके बाद वह इस्लामाबाद में अधिकारियों से मिलने पाकिस्तान जाएंगे। सुश्री शर्मन बिडेन प्रेसिडेंसी में पाकिस्तान की यात्रा करने वाली दूसरी सर्वोच्च रैंकिंग वाली अमेरिकी राजनयिक हैं। विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने अमेरिकी सांसदों से हफ्तों पहले कहा था कि वाशिंगटन को इस्लामाबाद के साथ अपने संबंधों का पुनर्मूल्यांकन करने की आवश्यकता होगी। पिछले हफ्ते श्री ब्लिंकन ने अफगानिस्तान पर चर्चा करने के लिए अपने पाकिस्तानी समकक्ष शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात की। इसमें कहा गया था कि सचिव ने कहा कि अमेरिका पाकिस्तान के समर्थन और सहायता की सराहना करता है। इस महीने की शुरुआत में आईए के प्रमुख विलियम बर्न्स ने इस्लामाबाद का भी दौरा किया था। उन्होंने इस यात्रा के दौरान नई दिल्ली का भी दौरा किया था। इसी के साथ न्यूज़ समाप्त। अगली न्यूज़ का टाइटल है caste data 88% error free RGI told panel. तो चलिए इसे पढ़ते हैं। जातीय डेटा अट्ठानबे प्रतिशत त्रुटिमुक्त, आरजीआई ने पैनल को बताया। केंद्र सरकार ने पिछले हफ्ते सुप्रीम कोर्ट को बताया कि 2011 की सामाजिक आर्थिक जातीय जनगणना एस सी माफ कीजिए एस ई सी सी में शामिल जाति के आंकड़े अनुपयोगी थे, लेकिन 2016 में भारत के महापंजीयक और जनगणना आयुक्त ने स्थायी समिति को सूचित किया था। संसद का ग्रामीण विकास की व्यक्तिगत जाति और धर्म के आंकड़ों का अट्ठानबे दशमलव आठ सात प्रतिशत त्रुटिमुक्त था। अपनी रिपोर्ट में बीपीएल सर्वेक्षण वर्तमान में सामाजिक आर्थिक और जाति जनगणना एसईसीसी 2011 पर समिति द्वारा की गई सिफारिशों पर सरकार द्वारा की गई कार्रवाई का विश्लेषण करते हुए भारत के रजिस्ट्रार जनरल और जनगणना आयुक्त गृह मंत्रालय ने यह कहते हुए उद्धृत किया कि डेटा की जांच की गई है और व्यक्तियों की जाति और धर्म पर अट्ठानबे दशमलव आठ सात प्रतिशत डेटा त्रुटि मुक्त है। भारत के महापंजीयक के कार्यालय ने कहा कि 118 करोड़ की कुल सर्वेक्षण की गई आबादी में से लगभग एक दशमलव तीन चार करोड़ व्यक्तियों के डेटा में त्रुटियां देखी गई हैं। बिल्कुल अलग रुख अपनाते हुए सरकार ने पिछले हफ्ते सुप्रीम कोर्ट में दायर अपने हलफनामे में कई कारणों का हवाला दिया कि डेटा अनुपयोगी क्यों है। सरकार ने कहा था कि 1931 में सर्वेक्षण की गई कुल जातियों की संख्या चार हज़ार एक सौ सैंतालीस थी, जबकि एसईसीसी के आंकड़े बताते हैं कि 46 लाख से अधिक विभिन्न जातियां हैं। हलफनामे में कहा गया है, यह मानते हुए कि कुछ जातियां उपजातियों में विभाजित हो सकती हैं, कुल संख्या इतनी अधिक नहीं हो सकती है। इसमें कहा गया है कि पूरी प्रक्रिया भ्रष्ट थी क्योंकि गणनाकारों ने एक ही जाति के लिए अलग-अलग वर्तनी का इस्तेमाल किया था। सरकार ने कहा कि कई मामलों में उत्तरदाताओं ने अपनी जातियों का खुलासा करने से इनकार कर दिया था। राष्ट्रीय जनता दल के राज्यसभा सदस्य मनोज के झा ने कहा कि त्रुटि आंकड़ों में नहीं बल्कि सरकार के फैसले में है। बिहार में विपक्ष के नेता के रूप में तेजस्वी यादव ने कहा कि सरकार संख्या के डर से पूरी कवायद को रोक रही है। संख्याएं एक दुखद कहानी को उजागर करेंगी, श्री झा ने कहा। पूर्व सूचना एवं प्रसारण मंत्री और लोकसभा सदस्य मनीष तिवारी ने कहा, अगर अट्ठानबे फीसदी डेटा त्रुटिमुक्त था, जैसा कि आरजीआई ने स्वीकार किया, सरकार के पास ये रोकने का कोई कारण नहीं था, क्योंकि एसईसी के संचालन में करदाताओं का पैसा खर्च किया गया था। तथ्य यह है कि यूपीए सरकार जातीय जनगणना को लेकर बहुत उत्साहित नहीं थी। हालांकि एक जुझारू विपक्ष के सामने यह एसई आयोजित करने के लिए सहमत हो गया, जो कि सावधानी पूर्वक किया गया था। चूंकि अट्ठानबे प्रतिशत डेटा त्रुटिमुक्त है, इसलिए सरकार को इसे जनता के सामने रखना चाहिए, श्री तिवारी ने कहा। नरेंद्र मोदी सरकार इस मुद्दे पर खुद को एक कोने में फंसा हुआ पाती है, क्योंकि सहयोगी दल जनता दल यू और अपना दल बार-बार अन्य पिछड़ी जातियों ओबीसी गिनती की मांग कर रहे हैं। इसे विपक्षी दलों की गर्मी का भी सामना करना पड़ रहा है, जिनमें से अधिकांश ने कॉल का समर्थन किया। रविवार को झारखंड के गृह मंत्री हेमंत सोरेन ने एक सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व किया और केंद्रीय मंत्री अमित शाह से मुलाकात की और जाति जनगणना के लिए दबाव डाला। इस बीच राजद इस मुद्दे पर विरोध प्रदर्शन शुरू करने की योजना बना रहा है। इसी के साथ ये news समाप्त। अगली news का टाइटल है upper caste dominate UP cabinet. तो चलिए इसे पढ़ें। यूपी कैबिनेट में सवर्णों का दबदबा। रविवार को मंत्री में शामिल होने पर जितिन प्रसाद उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार के मंत्रिमंडल में छठे ब्राह्मण और प्रभावशाली समुदाय से ग्यारहवां नाम मंत्रिपरिषद में शामिल हो गए। सात नए चेहरों के शामिल होने के साथ मंत्रियों की संख्या 60 हो गई। श्री प्रसाद के अलावा छह नए चेहरे कुर्मी, बिंद, कुम्हार, ओबीसी समुदायों और खटिक अनुसूचित जाति और गोंड अनुसूचित जाति के हैं। प्रतिनिधित्व के मामले में सवर्ण जातियों का वर्चस्व बना हुआ है, जो सबसे बड़ा ब्लॉक है, खासकर कैबिनेट बर्थ और महत्वपूर्ण मंत्रालयों के मामले में। ग्यारह नामों के साथ ब्राह्मण सबसे बड़ा लाभार्थी हैं। इसके बाद ठाकुर सात हैं, जो पारंपरिक उच्च जातियों से संबंधित हैं। ओबीसी के तेईस प्रतिनिधि शामिल हैं, जिनमें एक सिख, जाट और दलितों के नौ हैं, एक शिया मुसलमान हैं। राज्य में अब 24 कैबिनेट मंत्री हैं, इनमें से 16 उच्च जातियों के हैं, जिनमें ठाकुर और ब्राह्मण के पाँच पाँच नाम हैं। आधिकारिक जानकारी के अनुसार श्री आदित्यनाथ, जो एक पुजारी भी हैं, एक क्षत्रिय पैदा हुए थे और उनके डिप्टी दिनेश शर्मा एक ब्राह्मण हैं। कैबिनेट में तीन खत्री भी हैं, आशुतोष टंडन, सुरेश खन्ना और सतीश महाना और बनिया नंद गोपाल गुप्ता, भूमिहार सूर्य प्रताप शाही और कायस्थ सिद्धार्थ नाथ सिंह जातियों से एक एक। केशव प्रसाद मौर्य, जो एक उप मुख्यमंत्री भी हैं, कैबिनेट में सात ओबीसी में से हैं। उनके साथ स्वामी प्रसाद मौर्य, राजभर के विधायक अनिल राजभर, दारा सिंह चौहान, जाट समुदाय के सदस्य लक्ष्मी नारायण चौधरी और भूपेंद्र सिंह चौधरी और कुर्मी मुकुट बिहारी वर्मा शामिल हैं। मंत्रिमंडल में एकमात्र दलित कोरी उपजात रमापति शास्त्री का है। नवीनतम कैबिनेट विस्तार के बाद ट्वीट करते हुए श्री आदित्यनाथ ने कहा कि यह जनसंघ नेता दयाल उपाध्याय के दर्शन को दर्शाता है। उन्होंने कहा कि आज का विस्तार सभी वर्गों को प्रतिनिधित्व, सामाजिक संतुलन की भावना, सद्भाव के संदेश और अंतिम पायदान पर खड़े व्यक्ति को अवसर प्रदान करने के इरादे से भरा है। इसी के साथ ये न्यूज़ समाप्त। अगली न्यूज़ का टाइटल है पाँच जन ने call Amazon East India Company 2.0। तो चलिए इसे पढ़ते हैं। पाँच जन ने अमेजन को बताया ईस्ट इंडिया कंपनी 2.0। न केवल भारतीय उद्योग जगत बल्कि बहुराष्ट्रीय निगमों में भी देश में कॉरपोरेट क्षेत्र के बारे में आरएसएस से जुड़े संगठनों द्वारा बढ़ती चिंता व्यक्त की जा रही है। न केवल आरएसएस से जुड़ी पाँच जन पत्रिका में कवर कहानियां, जिसने कुछ हफ्ते पहले इन्फोसिस पर हमला करने के बाद इस सप्ताह अमेजन पर कब्जा कर लिया था, बल्कि स्वदेशी जागरण मंच एसजेएम, एक संगठन जिसने क्षेत्रीय व्यापकता से भारत के बाहर निकलने के लिए सफलतापूर्वक पैरवी की थी, इकोनॉमिक पार्टनरशिप आरसीईपी भारतीय सिंहों के फ्लिपिंग के रूप में लाल झंडा उठा रही है। तीन सप्ताह में दूसरे कवर में पाँच जन ने अमेजन के मुद्दे और इसके चूक और कमीशन में कथित कृत्यों से निपटान के लिए भारत के आयकर पोर्टल में खराबी के लिए एक कवर स्टोरी में इन्फोसिस समूह पर निशाना साधने के बाद और इस गड़बड़ी के लिए अनुचित उद्देश्यों को जिम्मेदार ठहराते हुए समूह की देशभक्ति पर सवाल उठाते हुए इस सप्ताह पत्रिका ने अमेज़न को निशाने पर लिया। पत्रिका ने कंपनी को ईस्ट इंडिया कंपनी 2.0 के छेड़छाड़ अनैतिक तरीके के लिए करार दिया। आरोप लगाया कि कंपनी ने भारतीय अधिकारियों को रिश्वत दी थी। पिछले सप्ताह केंद्र सरकार ने कहा कि वह आरोपों की जांच करेगी। एसजेएम अपनी ओर से अमेज़न के बारे में व्यक्त की गई भावनाओं से सहमत था, लेकिन साथ ही अन्य चिंताएं भी थी। एसजेएम के अश्विनी महाजन ने कहा कि हमारे स्टार्टअप के संबंध में हमारी खुशी अल्पकालिक है, क्योंकि हम पाते हैं कि कई अब भारतीय नहीं रहे। इन उच्च टिकट स्टार्टअप में से अधिकांश को हटा दिया गया है और अब भारतीय कंपनियां नहीं हैं। संघ आरएसएस में हम धन बनाने वालों के खिलाफ नहीं हैं, लेकिन पूंजी के लिए एक निश्चित राष्ट्रीयता है, चाहे आप सहमत हों या ना हों। भारतीय पूंजी और उद्यमिता की यह उड़ान कोई ऐसी चीज नहीं है जो अभी शुरू हुई है। पिछले तीस वर्षों में कई बदलाव हुए हैं, लेकिन कुछ नियामक परिवर्तन हैं जो सरकार अब भी इस प्रवृत्ति को रोकने के लिए कर सके। भारत में पंजीकरण के लिए संस्थाओं को आगे बढ़ाने के लिए नीति नियमों, पूंजी तक पहुंच से प्रणाली को ओवरहॉल करने की आवश्यकता है। स्वदेशी और विदेशी संस्थाओं को आकर्षित करने वाली भेदभावपूर्ण नीतियों को रोकने की आवश्यकता है। हालांकि अंततः भारतीय स्टार्टअप को फ्लिप करने के लिए हतोत्साहित करने के लिए हमें कुछ सख्त कदम उठाने की आवश्यकता है, जिसमें एक विदेशी कंपनी फ्लिप करने वाले भी शामिल। तो के साथ न्यूज़ समाप्त हो जाती। अगली न्यूज़ का टाइटल है only trade sought extra gains. चलिए इसे पढ़ते हैं। सिर्फ दो राज्यों ने मांगा अतिरिक्त अनाज। सूचना के अधिकार आरटीआई याचिका पर खाद्य मंत्रालय की प्रतिक्रिया के अनुसार तेलंगाना और मेघालय एकमात्र ऐसे राज्य हैं जिन्होंने बिना राशन कार्ड के प्रवासियों को सूखा राशन प्रदान करने के सुप्रीम कोर्ट के जून के आदेश के अनुसरण में केंद्र से अतिरिक्त खाद्यान्न की मांग की है। केंद्र ने इस उद्देश्य के लिए अभी तक कोई अनाज आवंटित नहीं किया है और इस मुद्दे पर राज्यों के साथ अपने पत्राचार को जारी करने से इनकार कर दिया। एक विश्वसनीय संबंध के आधार पर आरटीआई अधिनियम के तहत छूट का दावा किया। कोविड 19 के कारण कठिनाइयों का सामना कर रहे प्रवासी कामगारों और असंगठित क्षेत्र के कामगारों पर एक स्वतः संज्ञान मामले में अपने उनतीस जून के फैसले में अदालत ने राज्यों को सूखे राशन वितरित करने और ऐसे श्रमिकों के लिए सामुदायिक रसोई चलाने के लिए एक योजना स्थापित करने के लिए इक्कीस जुलाई की समय सीमा जब तक महामारी जारी है और केंद्र को आवश्यक अनाज उपलब्ध कराने का निर्देश दिया। सत्रह सितंबर को खाद्य मंत्रालय ने कहा कि न केवल मेघालय और तेलंगाना ने उद्देश्य के लिए अतिरिक्त खाद्यान्न की मांग की, यह खाद्य अधिकार कार्यकर्ता अंजलि भारद्वाज द्वारा दायर एक आरटीआई अनुरोध का जवाब दे रहा था, जो सुप्रीम कोर्ट के मामले में हस्तक्षेप करने वालों में से एक था। केंद्र द्वारा राज्यों को दिए गए अतिरिक्त अनाज की मात्रा में के बारे में पूछे जाने पर खाद्य और सार्वजनिक वितरण विभाग ने कहा, अब तक खाद्यान्न का कोई अतिरिक्त आवंटन नहीं किया गया है। एससी का गैर, माफ कीजिए, एससी का पूर्ण गैर अनुपालन और अवमानना है। दिशा सुश्री भारद्वाज ने कहा, हस्तक्षेप करने वालों सुप्रीम कोर्ट के आदेश को लागू करने के संबंध में राज्य सरकारों को कानूनी भी भेजे। सुश्री भारद्वाज ने अतिरिक्त खाद्यान्न के संबंध में केंद्र और राज्यों के बीच पत्राचार की एक प्रति भी मांगी। मंत्रालय ने यह कहते हुए जानकारी से इनकार किया, आरटीआई अधिनियम 2005 धारा आठ एक किसी व्यक्ति को के भरोसेमंद रिश्ते में उपलब्ध जानकारी को प्रकटीकरण से छूट देती है, जब तक कि सक्षम प्राधिकारी संतुष्ट न हो कि बड़े सार्वजनिक हित में इस तरह के प्रकटीकरण का वारंट है। इसी के साथ ये news समाप्त है। अगली news का टाइटल है गवर्नमेंट नोटिफाइज कोविड कंपनसेशन। तो चलिए इसे पढ़ते हैं। सरकार कोविड मुआवजे को सूचित करती है। सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले के बाद केंद्रीय गृह मंत्रालय ने कोविड नाइन्टीन मरने वालों के परिजनों को पचास हजार रुपए की अनुग्रह राशि देने का आदेश जारी किया है। पिछले साल महामारी की शुरुआत के बाद से कोविड नाइन्टीन से चार दशमलव चार लाख से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है। राज्यों को भेजे गए एक पत्र में मंत्रालय ने कहा कि राशि राज्य आपदा प्रतिक्रिया कोष एसडीआरएफ से वितरित की जाएगी। एसडीआरएफ पीड़ितों को तत्काल राहत प्रदान करने पर होने वाले खर्च को पूरा करने के लिए अधिसूचित आपदाओं के प्रति उनकी प्रतिक्रिया के हिस्से के रूप में राज्य सरकारों के पास उपलब्ध प्राथमिक कोष है। केंद्र सरकार सामान्य श्रेणी के राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए एसडीआरएफ आवंटन का पचहत्तर प्रतिशत और विशेष श्रेणी के राज्यों, पूर्वोत्तर राज्यों, सिक्किम, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर के लिए नब्बे प्रतिशत का योगदान करती है। मंत्रालय द्वारा 14 मार्च 2020 को कोविड 19 को आपदा के रूप में अधिसूचित किया गया था। मंत्रालय ने कहा कि स्वास्थ्य मंत्रालय और भारतीय परिषद द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुसार मृतक के लिए अनुग्रह राशि लागू होती है, जिसमें राहत कार्यों में शामिल या तैयारी गतिविधियों में शामिल लोग शामिल हैं। मौत के कारण को कोविड 19 के रूप में प्रमाणित किया जा रहा है। तीन सितंबर को मेडिकल रिसर्च आईसीएमआर के अनुसार यह सहायता देश में पहले मामले की तारीख से लागू होगी और आपदा के रूप में या अगले आदेश तक कोविड 19 अधिसूचना जारी होने तक जारी। तो इसी के साथ ये news समाप्त होती है। अगली news का टाइटल है SC slams government for changes in NEET SS exam pattern. चलिए इसे पढ़ें। एससी यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने सरकार की खिंचाई की नीट एसएस परीक्षा पैटर्न में बदलाव के लिए। सुप्रीम कोर्ट ने को स्नातकोत्तर राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा सुपर स्पेशलिस्ट 2021 नीट एसएस 2021 के परीक्षा पैटर्न में ग्यारहवें घंटे में बदलाव करने के लिए केंद्र सरकार को फटकार लगाई। न्यायमूर्ति डी वाई चंद्रचूड़ ने केंद्र सरकार के अलावा राष्ट्रीय परीक्षा बोर्ड एन और राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग एनएमसी पर निशाना साधते हुए कहा, युवा डॉक्टरों को असंवेदनशील नौकरशाहों की दया पर नहीं छोड़ा जा सकता है और उनके साथ फुटबॉल जैसा व्यवहार नहीं किया जा सकता है। नीट एसएस तेरह और चौदह नवंबर के लिए निर्धारित है। परीक्षा की तारीखों की घोषणा तेईस जुलाई को की गई थी। पैटर्न में बदलाव की घोषणा एक अगस्त को की। बेंच पर जस्टिस बी वी नागरत्ना ने कहा कि छात्रों का अध्ययन पैटर्न परीक्षा के पैटर्न के अनुसार होगा। अंतिम समय में परीक्षा पैटर्न में अचानक बदलाव से वे लड़खड़ा जाएँगे। जस्टिस चंद्रचूड़ ने सरकार से पूछा कि साल ही पैटर्न बदलने की जल्दी क्यों है और वह भी परीक्षा की अधिसूचना के बाद। छात्र ऐसी परीक्षाओं के लिए महीनों तैयारी करते हैं सिर्फ इसलिए कि आपके पास शक्ति है और आप इस तरह से सत्ता संभाल रहे हैं। कृपया इसे देखने के लिए स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय से बात करें, न्यायमूर्ति चंद्रचूड़ ने कहा। सुनवाई में 40 से अधिक डॉक्टरों द्वारा दायर एक याचिका पर आधारित थी, जिन्होंने तर्क दिया कि दवा की एक विशेष शाखा के पक्ष में अंतिम हाफ परिवर्तन किए गए थे। अदालत ने मामले को सोमवार को सुनवाई के लिए सूचीबद्ध किया। इसी के साथ ये न्यूज समाप्त होती है। अगली न्यूज का टाइटल है I C R A raises F Y twenty twenty two growth estimate to nine percent. चलिए इसे पढ़ते हैं। आई सी आर ए ने वित्त वर्ष 22 के लिए विकास अनुमान को 9% तक बढ़ाया। रेटिंग एजेंसी आई सी आर ए ने कोविड नाइन्टीन टीकाकरण और स्वस्थ खरीफ अनुमानों में रैंप अप के कारण वर्ष की दूसरी छमाही के लिए बेहतर संभावनाओं का हवाला देते हुए 2021-22 के लिए सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि के अनुमान को 8.5% से बढ़ाकर 9% कर दिया है। आईसीआरए के मुख्य अर्थशास्त्री अदिति नायर ने कहा, एक संभावित तीसरी लहर और क्या मौजूदा टीके नए वेरिएंट से रक्षा कर सकते हैं जो प्रमुख जोखिम बने रह सकते हैं। आईसीआरए को उम्मीद है कि साल की दूसरी छमाही में उच्च सरकारी खर्च से वृद्धि को बढ़ावा मिलेगा, जबकि पहली तिमाही में सरकारी खपत व्यय पिछले साल के स्तर से पीछे रह गया था। टीकाकरण अभियान पर आईसीआरए का अनुमान है कि लगभग तीन चौथाई भारतीय वयस्क 2021 के अंत तक अपना दूसरा कोविड 19 वैक्सीन शॉट प्राप्त कर सकते हैं। यदि 1 से 26 सितंबर के बीच 7.9 मिलियन दैनिक खुराक का औसत कायम रखा जा सकता है। एजेंसी ने बताया कि इससे चौथी तिमाही में संपर्क गहन सेवाओं की मांग को बढ़ावा बनाने में मदद मिलनी चाहिए। हालाँकि कुछ सेवाएँ जैसे कि व्यापार यात्रा पूर्व कोविड स्तरों पर वापस आ सकती हैं, एजेंसी ने बताया। सुश्री नायर ने कहा कि वैक्सीन कवरेज बढ़ाने से कॉन्टैक्ट इंटेंसिव सेवाओं के लिए आत्मविश्वास और फिर से ऊर्जा की मांग बढ़ेगी। इस प्रकार महामारी से सबसे बुरी तरह प्रभावित अर्थव्यवस्था के कुछ हिस्सों को पुनर्जीवित करने में मदद मिलेगी। जबकि सितंबर में औद्योगिक रुझान कमजोर रहे, जीएसटी ई वे बिलों की कमी और भारी बारिश के कारण बिजली की मांग में कमी से संकेत मिलता है। आईसीआरए ने कहा कि इससे खनन और और निर्माण में प्रवृत्तियों को विकृत करने की भी संभावना है। हालाँकि कृषि के अनुमान से बेहतर प्रदर्शन करने की उम्मीद है। देर से बुआई से खरीफ का रकबा पिछले साल के रिकॉर्ड क्षेत्र के बराबर लाने में मदद मिली है। फसल उत्पादन का पहला अग्रिम भुगतान खरीफ उत्पादन में मजबूत वृद्धि का संकेत देता है। मोटे अनाज और तिलहन को छोड़कर असमान मानसून और बाढ़ के प्रकरणों द्वारा उठाई गई चिंताओं को दूर करता है, उन्होंने कहा। इसी के साथ ये न्यूज समाप्त हो जाती है। अगली न्यूज का टाइटल है Centre to extend foreign trade policy till March 2022। तो चलिए इसे पढ़ते हैं। विदेश व्यापार नीति को मार्च 22 तक बढ़ाए केंद्र। वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने सोमवार को कहा कि मौजूदा विदेश व्यापार नीति एफटीपी को अगले साल 31 मार्च तक बढ़ाया जाएगा। केंद्र ने इससे पहले कोविड 19 संकट के कारण एफटीपी 2015 से 2020 को इस साल 30 सितंबर तक बढ़ा दिया था। एफटीपी आर्थिक विकास को देने और रोजगार सृजित करने के लिए निर्यात बढ़ाने के लिए दिशा निर्देश प्रदान करता है। उन्होंने यहां संवाददाताओं से कहा कि हम इसे आज शाम या कल अधिसूचित कर रहे हैं। हमने 31 मार्च 2022 तक नीति का विस्तार करने का फैसला किया है और नए वित्तीय वर्ष में हम नई नीति के साथ शुरुआत कर सकते हैं। मंत्री ने आशा व्यक्त की कि उस समय तक कोविड 19 मुद्दों का समाधान हो चुका होगा। तो इसी के साथ ये न्यूज समाप्त होती है। अगली न्यूज का टाइटल है MPL UK's Econiq to unveil green polyols. तो चलिए इसे पढ़ते हैं। एमपीएल यूके के इकोनिक ग्रीन पॉलीओल्स का अनावरण करेंगे। मनाली पेट्रोकेमिकल्स एमपीएल ने परीक्षण के आधार पर अधिक पर्यावरण के अनुकूल कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि CO2 युक्त पॉलीओल्स पेश करने के लिए यूके की इकोनिक टेक्नोलॉजीज के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। एमपीएल ने कहा कि मैं एमपीएल और इकोनिक भारत में एमपीएल के पायलट प्लांट में प्रौद्योगिकी को बढ़ाने के लिए सहयोग कर रहे हैं। तो इसी के साथ ये न्यूज समाप्त होती। अगली न्यूज का टाइटल है Toyota Kirloskar to stop making Yaris sedan. चलिए इसे पढ़ें। यारिस सेडान बनाना बंद करेगी Toyota Kirloskar. Toyota Kirloskar limited TKM ने 27 सितंबर को भारत में अपनी यारिस सेडान को बंद कर दिया है। टीकेएम ने कहा है कि वह डीलर सेवा के माध्यम से सभी यारिस ग्राहकों की जरूरतों को पूरा करना जारी रखेगी, साथ ही कम से कम 10 वर्षों के लिए वास्तविक स्पेयर पार्ट्स की उपलब्धता का वादा भी करेगी। इसी के साथ ये न्यूज समाप्त होती है। अगली न्यूज़ का टाइटल है government to borrow 5.03 lakh crore in second half. चलिए इसे पढ़ते हैं। सरकार 5.03 लाख करोड़ उधार दूसरे अर्धवार्षिक में मिलेगी। वित्त मंत्रालय ने सोमवार को कहा कि केंद्र चालू वित्त वर्ष की दूसरी छमाही में महामारी प्रभावित अर्थव्यवस्था को पुनर्जीवित करने के लिए राजस्व अंतर को पूरा करने के लिए पाँच दशमलव शून्य तीन लाख करोड़ रुपए उधार लेगा। यह प्रक्षेपण वर्ष के दौरान जीएसटी मुआवजे के बदले बैक टू बैक ऋण सुविधा के कारण राज्यों को शेष राशि जारी करने की आवश्यकताओं को भी दर्शाता है। तो इसी के साथ ये news समाप्त होती है। अगली news का टाइटल है Shell arm ready assist aim to create 6500 jobs. तो चलिए इसे पढ़ते हैं। शेल आर्म रेडी असिस्ट का लक्ष्य 6500 रोजगार सृजित करना। शेल लुब्रिकेंट्स इंडिया ने कहा कि उसने 6500 मैकेनिक नौकरियां पैदा करने के लिए सड़क किनारे सहायता स्टार्टअप यानी कि रेडियस रेडी असिस्ट के साथ भागीदारी की है। इसके साथ ready assist 5500 third party retail points पर उपलब्ध होगा, जहां क्लाइंट शेल लुब्रिकेंट्स पर ल्यूब चेंज सर्विस का लाभ उठा सकते हैं। तो इसी के साथ ये news समाप्त हो जाती है। अगली news का टाइटल है SIMA seeks five percent GST across textile sector. तो चलिए इसे पढ़ते हैं। सीमा ने टेक्सटाइल सेक्टर में पाँच प्रतिशत जीएसटी की मांग की। कपड़ा और वस्त्र उद्योग ने कपड़ा मूल्य श्रृंखला में एक समान पाँच प्रतिशत वस्तु और सेवा कर जीएसटी की मांग की है। सदर्न इंडिया मिल्स एसोसिएशन यानी कि सीमा के अध्यक्ष रवि सैम और उपाध्यक्ष दुरई पलानीस्वामी ने सोमवार को यहां पत्रकारों को बताया कि सूती वस्त्र क्षेत्र में पाँच प्रतिशत की एक जीएसटी दर थी। रिपोर्टों से संकेत मिलता है कि सरकार जनवरी 2022 से एक हजार रुपए से कम कीमत वाले कपड़ों के लिए 12 प्रतिशत की दर से जीएसटी लगा रही है। श्री पलानीस्वामी ने कहा कि सीमा एक समान पाँच प्रतिशत दर चाहती है। अगर पाँच प्रतिशत दर एक समान दर है तो अनुपालन अधिक होगा। तो इसी के साथ ये news समाप्त होती है। हम पहुंच चुके हैं आज के समाचारों के सबसे अंतिम पड़ाव पर, जो कि है डेटा पॉइंट। डेटा पॉइंट का टाइटल है where women stand in legislatures. चलिए इसे पढ़ते हैं। इसका मतलब ये है कि संसद में महिलाओं की स्थिति क्या है। तो यहाँ पे कुछ आंकड़े प्रस्तुत किए गए हैं। उन आंकड़ों को प्रस्तुत करने से पहले यहाँ पे कुछ लिखा है जिसको मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ कि रविवार को आइसलैंड में पहली बार ऐसा हुआ कि जब महिलाओं की संसद में अधिकता देखने को मिली। पार्लियामेंट में कुल तिरसठ सीटों के सापेक्ष तैंतीस सीटों पर महिलाओं का स्थान था और इसके बाद भी ये 48 प्रतिशत शेयर यानी कि हिस्सेदारी के साथ महिलाओं की संख्या अभी तक ये सर्वाधिक रही है। और 1 सितंबर के अनुसार केवल छह ऐसे यूरोपीय संघों में देश हैं जिनके पास महिलाओं की संसददारी सर्वाधिक है। और यहाँ पे नीचे चार्ट के माध्यम से रिप्रेजेंट भी किया गया है कि खासतौर से भारत में कि उन्नीस सौ बानवे से 2001 के बीच, फिर इसके बाद 2002 से 2011 के बीच, फिर 2012 से 2021 के बीच सभी राज्यों में किस हिसाब से महिलाओं की हिस्सेदारी रही है। और इसके साथ ही साथ एक और चार्ट में यहाँ पे दिखाया गया है कि Rwanda, Iceland, Sweden, Spain, US, France, Cuba, Germany, UK, India, Japan और यमन में महिलाओं की हिस्सेदारी संसद में कितनी है। और यहाँ पे ये भी लिखा गया है कि बावन यूरोपीय देशों में से 24 देश ऐसे हैं जहाँ पे महिलाओं की संसद में हिस्सेदारी बाकी की हिस्सेदारी से कहीं ज्यादा अधिक है। तो आप इस पेज का स्क्रीनशॉट लेकर के इसे ध्यान से पढ़ने और समझने की पूरी की पूरी कोशिश कीजिएगा। आज के वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक और comment करते हुए इसे अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा ताकि अधिक से अधिक लोगों को इन सभी समाचारों की जानकारी प्राप्त हो सके। इसके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको टाइम टू टाइम मिलती रहें। और इसके साथ ही हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और साथ ही साथ नीचे comment सेक्शन में भी मिल जाएगा। आप वहां से जाके हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और नमस्कार।